rohitsharma के गलत फैसले ने डुबाया। teamindia ने अपना लोएस्ट स्कोर बनाया। जी हाँ, भारत के कागजी शेर मात्र 46 रनों पर ढेर। भाई पहले दिन का खेल जब बारिश की वजह से धुल गया तो ऐसा लगा कि शायद भारत की डब्ल्यूटीसी फाइनल की राह में बारिश रोड़ा बनने जा रही है, लेकिन नहीं, दूसरे दिन का खेल जब देखा तो पता चला कि भाई पहले दिन तो बारिश ने teamindia को शर्मसार होने से बचा लिया था, लेकिन भाई क्या करें, जब कोई पूरी तरह से शर्मसार होने पर उतारू ही हो तो उसका कुछ नहीं हो सकता। और यहाँ भारतीय टीम ने भी वही किया। एक ऐसी पिच जहाँ पता था पहले से ही ओवरकास्ट कंडीशन थी कि यहाँ पर गेंद बहुत तरीके से स्विंग होने जा रही है, rohitsharma ने इतना बाहियात फैसला किया पहले बल्लेबाजी करने का और वो बल्लेबाजी पूरी तरह से ढह गई। teamindia ने अपने घर में अपना सबसे कम न्यूनतम टेस्ट स्कोर बनाया है। पूरी टीम 50 रन भी नहीं बना सकी, महज 46 रन पर ऑल आउट हो गई। और इस 46 रन के स्कोर में teamindia को मिले हैं बड़े-बड़े अंडे। जी हाँ, बड़े-बड़े अंडे मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि teamindia के जो धुरंधर महानतम बल्लेबाज हैं, चाहे वो रन मशीन हो, चाहे वो ब्रैडमैन हो, चाहे कोई भी हो, यहां पर वो अंडे दे करके गए हैं। जी हाँ, अंडे। तो किस किस ने दिए हैं इस स्कोर में अंडे, हम इस वीडियो में जरा देखने वाले हैं। सबसे पहले तो भारत की रन मशीन, जो कि अब इंग्लैंड के हो चुके हैं, जी हाँ, लंदन से आते हैं खेलने, इन्होंने बनाए हैं 9 गेंदों में 0 रन, बनाए नहीं क्योंकि इन्होंने पहला अंडा दिया था। जी हाँ, इसके बाद हमारे ब्रैडमैन sarfarazkhan 3 गेंदों में इन्होंने क्या किया, 0 रन, ये भी अंडा। लोकल बॉय यानी बेंगलुरु के खिलाड़ी klrahul, इन्होंने क्या किया, कुछ नहीं किया, 6 गेंदों में अंडा दिया, ये भी 0 रन बना करके आउट हुए। इसके बाद 0 रन की बारी आती है हमारे गुजराती भाई सर रविंद्र जडेजा की, 6 गेंदों में 0 रन। और यही नहीं, अक्सर ऐसे मोमेंट पर, खतरे के मोमेंट पर teamindia को संकट से उबारने वाले अश्विन भी आज 0 बना करके आउट हुए। यानी एक के बाद एक के बाद एक 0, कुल मिलाकर के 5 खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्होंने 0 स्कोर बनाया है। जी हाँ, teamindia के 5-5 खिलाड़ी जब 0 पर आउट हो जाएंगे तो न्यूनतम स्कोर तो बनेगा ही बनेगा। इस पारी में teamindia के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए हैं भारत के rishabhpant ने, 49 गेंदों में 20 रन, 2 चौकों की मदद से। इनके अलावा ओपनर yashasvijaiswal ने भी 63 गेंदें खेलते हुए मात्र 13 रन बनाए। शर्मसार करने वाले आंकड़ों की तो बोले ही क्या, newzealand के मात्र 3 गेंदबाज ही पूरी की पूरी teamindia को समेट गए मात्र 32 ओवर से पहले ही। जी हां, जहां टिम साउदी ने एक विकेट लिया, लेकिन इसके बाद मैट हेनरी और विलियम ओ'रूर्के ने सारे विकेट आपस में बांट लिए। जहां हेनरी ने 5 विकेट लिए 13.2 ओवर की गेंदबाजी में, वहीं ओ'रूर्के ने लिए 4 विकेट मात्र 12 ओवरों में। कुल मिलाकर के teamindia को इन तीनों गेंदबाजों ने 46 रनों के स्कोर पर बुक कर दिया और इस तरह से भारतीय टीम अपनी ही जमीन पर अपने सबसे कम टेस्ट स्कोर पर ऑल आउट हो गई और इस तरह से डब्ल्यूटीसी के फाइनल का सपना भारत का एक बार फिर से खतरे में पड़ गया है। तो ऐसे में आप लोगों का क्या कहना है भारत के इस शर्मनाक प्रदर्शन पर, साथ ही साथ rohitsharma के एक बाहियात से फैसले पर अपनी राय कमेंट करके जरूर दें। साथ ही साथ स्पोर्ट्स के सभी अपडेट्स के लिए Safalatanama चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।